आज आपके साथ चर्चा करने वाले हैं LIC की। यहाँ पे LIC means life insurance corporation of India. इस स्टॉक के अंदर अगर आप देखो तो कुछ टाइम से ही इस स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर को बहुत अच्छा रिटर्न देता हुआ नजर आया। लेकिन आईपीओ जब आया था इस स्टॉक में भारी गिरावट देखने को मिला था और एक तरह से बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि यह स्टॉक ऊपर अब जाएगा या नहीं जाएगा, कुछ कहना मुश्किल था। आप देख सकते हैं आईपीओ 800 से ऊपर पे आया हुआ नजर आता है और ये स्टॉक गिर के बेसिकली अगर हम देखें तो यहाँ पे साढ़े पाँच सौ से भी नीचे आ चुका था, 500 के करीब आया था LIC का। और उसके बाद इस स्टॉक में जो तेजी देखने को मिला, फिर वापस नीचे मुड़ के यह स्टॉक ने नहीं देखा और यहाँ पे ऑल टाइम हाई ये स्टॉक लगा दिया, 1000 क्रॉस कर लिया अपने नंबर्स। यहाँ पे life insurance corporation of India की बात कर रहे हैं। और दोस्तों यहाँ पे अगर यहाँ पे मैं बात करूं तो LIC की यहाँ पे पूरी डिटेल एनालिसिस आपके साथ साझा करने वाले हैं इस वीडियो में। साथ में यहाँ पे न्यूज और यहाँ पे LIC की चार्ट्स, हर एक चीज पे हम बात करेंगे LIC के अबाउट आपके साथ। लेकिन यहाँ इससे पहले आप वीडियो को यहाँ पे लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों यहाँ पे वीडियो का पूरा जरूर देखिएगा, तभी आपको इस वीडियो का फायदा देखने को मिलेगा। LIC life insurance corporation of India आप देख सकते हैं जो ये स्टॉक बेसिकली 6 मंथ में 56% से भी ज्यादा का रिटर्न दे चुका है और एक साल में 71% का रिटर्न देता हुआ नजर आया है LIC। LIC की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हम चलते हैं सबसे पहले life insurance corporation of India की, जो बेसिकली अगर हम देखें तो यहाँ पे जो ग्रोथ है कंपनी का एवरेज नजर आता है। ये स्टॉक मॉडरेट रिस्क वाला स्टॉक है, यहाँ पे हाई वोलेटिलिटी नहीं देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप देखो कंपनी का लार्ज कैप है छह लाख इक्यावन हजार दो सौ पचासी करोड़ मार्केट कैप है, आठवां रैंक रखता है अपने मार्केट शेयर में। इंश्योरेंस कंपनी है, LIC को कौन नहीं जानता, सभी लोग जानते हैं। और यहाँ पे कंपनी के अंदर डिविडेंड वगैरह भी दिया गया है अपने इन्वेस्टर को, तो वहाँ पे सरकार को भी डिविडेंड मिला है। यहाँ पे आप देखोगे न्यूज़ में जो आपको देखने को मिलेगा कि LIC purchase 2441 crore dividend cheque to Sitharaman. यहाँ पे सीतारमन को 2441 करोड़ का डिविडेंड का चेक देती हुई नजर आई कंपनी LIC। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिकली जो LIC जो शेयर है बीते कुछ टाइम में कंटिन्यू तेजी दिखा रहा है। और क्या आने वाले टाइम में भी LIC का शेयर तेजी रहेगा या नहीं रहेगा, क्या टारगेट प्राइस होंगे, उस पर हम चर्चा करते हैं आगे और बात करते हैं दोस्तों। तो LIC के सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं, चार्ट पे चलते हैं। चार्ट में क्या है LIC का, यहाँ पे LIC की चार्ट मैं ओपन कर चुका हूँ ऑलरेडी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बेसिकली जब ये आईपीओ आया था तो इसमें एक भारी गिरावट, वन ऑफ द बड़ा आईपीओ अगर हम बात करें बिगेस्ट आईपीओ की, तो LIC का one of the biggest IPO भी था।
यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वॉल्यूम में भारी गिरावट देखने को मिला और LIC का शेयर है जो नीचे डाउन चला गया। उसके बाद एक कंसोलिडेट हो, होता हुआ नजर आया कुछ टाइम तक ये स्टॉक यहाँ से यहाँ तक में, और इसी लेवल तक एक तरह से अगर हम कहें तो ट्रेड करता हुआ नजर आया, थोड़ा बहुत ऊपर थोड़ा बहुत नीचे। उसके बाद इस स्टॉक में एक बहुत अच्छी उछाल देखने को मिला, ये स्टॉक ग्यारह बारह सौ तक करीब करीब पहुंचा और उसके बाद फिर से स्टॉक ये थोड़ा सा नीचे आता हुआ नजर आया है life insurance corporation of India का शेयर। तो दोस्तों यहाँ पे ये तो चार्ट की बात हो गई, तो क्या आने वाले समय में अभी ये और हाई लगाने वाला है? तो जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे हमें जो लगता है ये पंद्रह सौ रुपया बहुत जल्द हिट करने वाला है और बहुत जल्द ये पंद्रह सौ रुपया के प्राइस पे पहुंचेगा LIC का शेयर। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, की पॉइंट्स जो हम चर्चा करेंगे आपके साथ। LIC की हम बात कर रहे हैं तो दोस्तों सबसे पहले क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात कर लें और कंपनी के Q3 क्वार्टर की रिजल्ट्स की बात कर लें कि कंपनी का Q3 क्वार्टर रिजल्ट्स किस प्रकार का रहा है और कंपनी ने किस प्रकार की परफॉर्मेंस देती हुई नजर आई है। कंपनी यहाँ पे एक लाख छियानवे हजार नौ सौ अंठावन करोड़ का सेल्स किया था Q3 क्वार्टर में 2022 में। अभी के टाइम पे दो लाख तेरह हजार तीन सौ पैंतालीस करोड़ का सेल्स करती हुई नजर आई। तो एक सेल्स में कहें तो अच्छा उछाल यहाँ पे कंपनी के देखने को मिला है और साथ में एक्सपेंसेस की बात करें तो एक्सपेंसेस में भी उछाल देखने को मिला है, लेकिन यहाँ पे मार्जिन में बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिला। जो कंपनी मार्जिन दो परसेंट का रखा करती थी, इस बार पाँच परसेंट का शानदार मार्जिन रखी है कंपनी और कंपनी का जो प्रॉफिट है इसकी वजह से सीधा छह हजार तीन सौ चौंतीस करोड़ से बढ़ के नौ हजार चार सौ चौवालीस करोड़ हो गया। तो प्रॉफिट में बहुत शानदार यहाँ पे तेजी देखने को मिला। कंपनी के इंटरेस्ट किसी भी प्रकार का इंटरेस्ट पे नहीं करती है, डिप्रिसिएशन आपको किसी भी प्रकार का देखने को नहीं मिलेगा। अदर इनकम कंपनी की आता है जो यहाँ पे एक सौ तिरसठ करोड़ का अदर इनकम रहा, जो पिछले साल यहाँ पे दो सौ चौंतीस करोड़ का था। तो पिछले साल से अदर इनकम यहाँ पे थोड़ा सा डाउन है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता अदर इनकम से। यहाँ पे अगर हम बात करें कंपनी की जो आपको देखने को मिल रहा है की पॉइंट्स की, तो यहाँ पे LIC की अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो आपको अभी के टाइम पे भी स्टॉक का जो पी नजर आएगा, अभी के टाइम पे आप देख सकते हैं सोलह के पी पे ट्रेड कर रहा है और इंडस्ट्री पी कितना है इंश्योरेंस कंपनी का 45 पे। तो अपने पी से अगर ये मार्केट इसको मतलब इंडस्ट्री के पी तक वैल्यूएशन देता है तो यहाँ पे ये स्टॉक में बहुत ज़्यादा उछाल देखने को मिलेगा और ये स्टॉक एक तरह से मल्टीबैगर रिटर्न देता हुआ नजर आएगा। कंपनी का जो आरओसी और आरओई देखोगे तो बहुत शानदार है। इतना अच्छा आरओसी और आरओई कितना रिटर्न ऑन कैपिटल इक्विटी और रिटर्न ऑन इक्विटी इतना शानदार किसका होता है?
बहुत कम कंपनियों का देखने को मिलता है इतना शानदार। तो उनमें से lic का नाम आता है कि lic के पास आरओसी या आरओई काफ़ी शानदार है और यहाँ पे कंपनी का जो फेस वैल्यू है अभी भी 10 पे है। तो इन फ्यूचर कंपनी यहाँ पे स्प्लिट भी कर सकती है अपने शेयर को, अपने टुकड़े में बांट सकती है अपने शेयर को, जिसे यहाँ पे लिक्विडिटी इंक्रीज करेगा lic का। डिविडेंड की बात करें तो कंपनी यहाँ पे डिविडेंड भी पे की है 0.39% का। और यहाँ पे ईपीएस देखो तो ईपीएस तिरसठ रुपया अस्सी पैसा का, तो एक शानदार ईपीएस भी जनरेट करती हुई नजर आती है कंपनी। और कंपनी के यहाँ पे डेप्ट की बात करूँ तो जीरो, तो इतनी बड़ी कंपनी होने के बावजूद इनके पास कर्ज ना के बराबर है, बिल्कुल जीरो डेप्ट है, कोई प्लेजिंग परसेंटेज नहीं है। और कंपनी के पास रिजर्व चौवन हजार आठ सौ बावन करोड़ का शानदार रिजर्व यहाँ पे देखने को मिलता है कंपनी का। प्रमोटर होल्डिंग यहाँ पे आप देख सकते हो 96.5%, इतनी बड़ी होल्डिंग गवर्नमेंट खुद अपने पास रखी हुई है। एक तरह से lic के जो प्रमोटर हैं वो खुद रखे हुए हैं। और यहाँ पे मात्र अगर हम देखें तो यहाँ पे बहुत माइनस ही अमाउंट में यहाँ पे जो होल्डिंग है पब्लिक और F I S and D I S के पास आपको देखने को मिलेगा। तो मैं यहाँ पे एक नज़र पहले lic की जो होल्डिंग है उस पर नज़र डालते हैं तो 0.06% की होल्डिंग है जो एफ I S के पास, डी I S के पास 1% की होल्डिंग और यहाँ पे पब्लिक, पब्लिक के पास 2.43% की होल्डिंग। तो ये चीज़ आप देखिए कि अगर एफ I S यहाँ पे कंटिन्यू बाइंग करते हैं इस स्टॉक के अंदर तो यहाँ पे इस स्टॉक में एक भूचाल आ जाएगा और वो भूचाल यहाँ पे शेयर को बहुत हाई प्राइस पे लेके जाएगा। दोस्तों यहाँ पे, अ, स्टॉक अगर आप देखो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे इस कंपनी का ग्रोथ काफ़ी शानदार रहा। मार्च 2017 से अब तक देखो तो इनके जो एक तरह से सेल्स हैं जो चार लाख बानवे हज़ार अड़सठ करोड़ से बढ़ के आठ लाख पाँच हज़ार चौवालीस करोड़ हो गया, डबल से भी, अ, ऑलमोस्ट होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो और ऑलमोस्ट डबल ही होने वाला है। तो कंपनी का जो सेल्स है जो कंटिन्यू इंक्रीज करता हुआ, कंसिस्टेंट ग्रोथ करता हुआ नजर आता है। कंपनी का जो प्रॉफिट 2232 करोड़ हुआ करता था मार्च 2017 में, जो आज की डेट में चालीस हज़ार तीन सौ इकतालीस करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट हो गया है। तो कंपनी का प्रॉफिट भी बहुत शानदार इंक्रीज किया है। इसके साथ साथ अगर हम देखें तो कंपनी का मार्जिन भी इंप्रूव होता हुआ नजर आता है। अगर आने वाले समय में 10% का मार्जिन अगर कंपनी के पास हो जाएगा तो सोचिए कि कंपनी को कितना प्रॉफिट होगा और कंपनी का शेयर कहाँ तक जा सकता है। तो यहाँ पे कंपनी सेफ है, कंपनी में किसी भी प्रकार का रिस्क नहीं है। एक तरह से अगर हम देखें तो शेयर होल्डर को यहाँ पे अगर बड़ा अमाउंट में रिटेल इन्वेस्टर लगाते हैं तो यहाँ पे रिस्क कम है, लेकिन रिस्क कम है तो रिवार्ड भी यहाँ पे कम थोड़ा मिलता है। ये मैं मानता हूँ टाइम लगता है रिवार्ड मिलने में। और यहाँ पे इस स्टॉक के अंदर अगर आप रिस्क ज़्यादा, किसी भी स्टॉक में अगर आप रिस्क ज़्यादा लेते हो तो रिवार्ड भी ज़्यादा मिलने के चांसेस होते हैं, रिस्क भी ज़्यादा होता है, उसमें पैसे डूबने के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं। लेकिन ऐसे कंपनियों के अंदर डूबने के पैसे बहुत कम चांसेस होते हैं, रेयर केस होता है, कभी-कभी ऐसा होता है वो हंड्रेड में से फाइव परसेंट ही अगर हम देखें तो ऐसे कंपनियों के अंदर पैसे थोड़ा सा बहुत डूबता हुआ नजर आता है, ना के बराबर एक तरह से अगर आप देखें तो। और यहाँ पे LIC के अगर आप देखो कंपनी के अंदर पेट्रोस्की स्कोर की अगर हम बात करें खास करके तो आउट ऑफ टेन में यहाँ पे रेटिंग एट दिया गया, बहुत अच्छा खासा यहाँ पे पेट्रोस्की स्कोर की रेटिंग है। और यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी 130 परसेंट का आर ओ ई है जो कंपनी का बहुत अच्छा है। प्राइस टू अर्निंग देखें तो यहाँ पे सिक्सटीन परसेंट का है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन छः साढ़े पाँच परसेंट का, और आर एस आई है जो अभी भी यहाँ पे बुलिश नजर आता है। ग्राम नंबर की तीन सौ तिहत्तर रुपये इसका प्राइस होनी चाहिए, लेकिन इससे कई गुना ऊपर निकल चुका है। आपको पता है कि L I C one of the एक तरह से ओल्डेस्ट इंश्योरेंस कंपनी है इंडिया का, और यहाँ पे इसका मार्केट शेयर अगर हम देखें तो बहुत बड़ा मार्केट 61.6 परसेंट मार्केट शेयर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे टर्म्स ऑफ प्रीमियम में 61.4 परसेंट मार्केट शेयर देखने को मिलता है। तो एक तरह से मार्केट बहुत बड़ा कवर कर रखी है LIC. तो दोस्तों यहाँ पे मैं यहाँ पे एक तरह से LIC की बात कर रहा था, तो LIC के बारे में सभी लोग तो जानते ही सारी सब कुछ एक तरह से डिटेल्स चीज़ें जो मतलब कि कंपनी क्या करती है उसके अबाउट, तो मैं बहुत सारा चीज़ें इसमें कवर नहीं कर रहा हूँ। LIC के जो मतलब कि एक तरह से हिस्ट्री वगैरह ये सब चीज़ें हम नहीं बता रहे हैं, लेकिन LIC की जो हम एक तरह से फंडामेंटल की बात करें और LIC के चार्ट से ये सब सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस ऑलरेडी कर चुका हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार की क्वालिटी कंटेंट के लिए मुझे और मेरे टीम को अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में latest news के साथ, लेकिन किसी भी प्रकार की बाय एंड सेल करने का कोई रिकमेंडेशन नहीं होगा दोस्तों।